तो दोस्तों मैं फिर से लाइव आ चुका हूँ आपके सामने। अभी दो तीन बार लाइव की कोशिश कर ली, लेकिन तीनों बार जो है बात बनी नहीं। तो इस बार फिर से मैं आ गया हूँ, देखता हूँ इस बार बात बनती है कि नहीं। तो आज का मेरा एम ये है कि मैं आपको कुछ बहुत ही छोटे गेम्स दिखाऊंगा अपने, ज़्यादा बोर नहीं करूँगा बड़े बड़े गेम्स दिखा के। तो शुरुआत करता हूँ एक आठ मूव के गेम से। मेरे वाइट पीसेज हैं और आठ मूव का ये गेम मैंने खेला था। मेरे ओपोनेंट की रेटिंग ज़्यादा भी लो नहीं थी, उसकी रेटिंग करीब सत्रह सौ के आसपास थी। तो आ, ये गेम मैं दिखाता हूँ आपको, मज़ा आएगा आपको देखने में। तो देखो आप, वाइट पीसेस थे मेरे, डी फोर खेला मैंने, मेरे ओपोनेंट ने नाइट एफ सिक्स खेला और मैंने सी फोर खेला जो नॉर्मल मूव है। और यहाँ पे मेरे ओपोनेंट ने दूसरी चाल पे ही बड़ी गलती कर दी, डी फाइव खेला। ये पोजिशनल मिस्टेक है, ये खेलना नहीं चाहिए, क्योंकि इसके बाद मैंने सी डी फाइव मारा और एक मैं एक्स्ट्रा टेम्पो अप हो गया। टेम्पो का मतलब होता है कि मैं एक मूव अप हो गया। जो एक्चुअल वाला टेम्पो होता है ना, वहाँ यहाँ इसका ये मतलब नहीं है, जो रोड पे चलता है वो टेम्पो नहीं, एक मूव का टेम्पो होता है। तो यहाँ पे उसने दूसरी गलती कर दी। सो तीन चालें ही हुई है अभी तक, लेकिन ब्लैक ने दो बड़ी गलतियां कर दी हैं। एक तो डी फाइव गलत था और अभी क्वीन को इतनी जल्दी गेम में लाना बहुत बड़ी गलती है। तो मैंने नाइट सी थ्री खेला, क्वीन पे अटैक किया, एक पीस मेरा डेवलप हो गया और ओपोनेंट का जो पीस था वो डेवलप नहीं हुआ, जबकि उसको बचाना पड़ गया पीस अपना। तो ये बहुत बड़ी गलती है, तो ऐसे नहीं खेलना है आपको। यहाँ पे जो एक मूव पीछे जाते हैं, यहाँ पे अगर आपने डी फाइव चली दिया हो तो यहाँ पे नाइट डी फाइव मारो आप, क्वीन को इतनी जल्दी ना मत लाओ गेम में, इससे नुकसान हो सकता है आपको। ठीक है, मैं ई फोर खेलूँगा तो नाइट चले जाओ, ये तो ठीक ठाक पोजीशन है, थोड़ी वाइट बेटर है बट फिर भी चलेगा, लेकिन जब ब्लैक ने किया उसके बाद तो वाइट एकदम ही बेटर हो गया। सो मैंने यहाँ पे ई थ्री खेला। आ, मुझे भी ध्यान रखना पड़ेगा यहाँ पे, क्योंकि मैं अगर ई फोर खेलूँगा यहाँ पे तो बहुत बड़ी गलती मानी जाएगी, क्योंकि नाइट ई फोर आ जाएगा और मैं माइनस हो जाऊँगा। तो मैंने ऐसा खेला नहीं, मैंने ई थ्री खेला, अच्छी मूव है, सेंटर को भी सपोर्ट किया और मेरे जो पीस हैं वो भी अब निकलेंगे यहाँ से। तो मेरे ओपोनेंट ने जी सिक्स खेला। तो जी सिक्स के बाद मैंने यहाँ पे काफ़ी एक थ्रेटनिंग मूव खेली, bishop D two, indirect attack किया मैंने ब्लैक के क्वीन के ऊपर। तो ब्लैक ब्लैक ने खेला bishop G seven. Bishop G seven ठीक मूव है, क्योंकि अभी नाइट कहीं भी जंप करके क्वीन को नहीं मार सकता, बिकॉज नाइट यहाँ जाएगा या यहाँ जाएगा तो जा नहीं सकता अभी। तो मैंने बिशप सी फोर खेला यहाँ पे, डेवलप किया अपना पीस। तो मेरे ओपोनेंट को लगा कि क्या है, मैं कैसल कर लेता हूँ, तो ओपोनेंट ने कैसल कर ली। ये बहुत बड़ी गलती है मेरे ओपोनेंट की, ये नहीं करना चाहिए था उसको। इसके बाद तो गेम ख़त्म ही हो गई अगली मूव में, सात ही मूव हुई है अभी तक, लेकिन मेरा ओपोनेंट पूरी तरह से हार चुका है। अब अगली चाल आप लोगों में से कोई बता सकता है भाइयों, क्या खेला होगा मैंने? अंश, आप बता सकते हो?
क्या?
अगली मूव
उम्म,
वाइट ने क्या चला होगा यहाँ पे?
वाइट ने
हाँ। मूव बोलो।
Knight D five.
Knight D five का आइडिया बताओ।
उससे उसके क्वीन का कोई रास्ता नहीं बचा जाने का, जो भी मूव चलता वो उसको मरता ही, उसके रास्ता नहीं बचा जाने का, तो अपोनेंट ने रिजाइन ही कर दिया।
बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया बेटा, बहुत ही बढ़िया। नाइट डी फाइव खेला मैंने, अंश ने एकदम परफेक्ट चाल बताई है। इसके बाद आप लोग देख रहे हो कि नाइट डी फाइव के बाद क्या हो गया कि ये जो ब्लैक की रानी है, जो वजीर है, जो क्वीन है, वो आठवीं मुँह पे मर गई, क्योंकि इसके पास कोई चाल नहीं बची कहीं भी जाने की। मैंने ये जो ग्रीन एरो लगाए हैं ये आपको थ्रेट्स दिखाने के लिए लगाए हैं कि क्वीन कहीं भी जाएगा उसको वाइट के पीसेस मार रहे हैं। और इसी तरह ब्लैक का खेल ख़त्म हो गया और ब्लैक ने रिज़ाइन कर दिया। तो ये मैं आठ मूव में गेम जीत गया। ये मैं भोपाल में खेला था मैंने, करीब तीन चार साल हो गए इस गेम को। सत्रह सौ रेटिंग थी मेरे ओपोनेंट की। तो जनरली चेस में टूर्नामेंट्स में आठ मूव में गेम जीता नहीं जाता, लेकिन मैंने यहाँ पे जीत लिया। तो ये दिखाता है कि मैं कितना बड़ा खिलाड़ी हूँ। तो ओके भाइयों, thank you for this video, watching this video. आपसे बहुत जल्द अगले वीडियो में मिलूँगा। Thank you. Grand master Sriram Jha signing off. Thank you.